नमस्कार दोस्तों, current affairs a series of important question presented by active learning channel में आप सभी का स्वागत है। और आज है दिनांक 25 जुलाई 2020। तो आज के लिए current affairs सीरीज को हम आगे बढ़ाते हैं। आज के लिए पहला क्वेश्चन है, तियानवेन फर्स्ट सैटेलाइट मंगल मिशन के तहत किसने लॉन्च किया है? Who has launched Tianwen first satellite under Mars mission? Option है फर्स्ट ईरान, सेकंड ऑप्शन है चीन, थर्ड ऑप्शन है जापान, फोर्थ ऑप्शन है दक्षिण कोरिया। तो इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर सेकंड चीन। अभी हाल में ही चाइना ने रोवर मिशन टू मार्स के तहत इसको लॉन्च किया है और यह सैटेलाइट मंगल ग्रह में बर्फ की मात्रा का पता लगाने के उद्देश्य से चाइना ने लॉन्च किया है। और बात है चाइना की, तो यहाँ की राजधानी है बीजिंग और मुद्रा है रेड मिनबी और यहाँ के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, रॉस रॉसरी बायोटेक कंपनी किस शेयर मार्केट में सूचीबद्ध हुई है? तो which stock market has the Rossari Biotech company listed? Option है फर्स्ट बीएसई, सेकंड ऑप्शन है एनएसई, थर्ड ऑप्शन है निफ्टी, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर फर्स्ट बीएसई। तो अभी हाल में ही बीएसई में रॉसरी बायोटेक कंपनी को लिस्टेड किया गया है और यह कंपनी यह अपने इशू प्राइस चार सौ पच्चीस रुपये के कंपैरिजन में 57.65% बढ़कर, मतलब सत्तावन दशमलव पैंसठ प्रतिशत की वृद्धि के साथ 670 रुपये में मार्केट में लिस्टेड हुई है। और बात है बीएसई की, तो इसको भारतीय सेंसेक्स को 1986 में बनाया गया था, जिसका मुख्यालय आपका मुंबई में है। और रोसी बायोटेक कंपनी क्या एक केमिकल सॉल्यूशन बनाने वाली कंपनी है, इसका भी मुख्यालय मुंबई में है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारतीय होलसेल बिजनेस को किसने वॉलमार्ट से खरीदने का फैसला लिया है? तो who has bought the Indian wholesale business from Walmart? Option है फर्स्ट फेसबुक, सेकंड ऑप्शन है व्हाट्सएप, थर्ड ऑप्शन है फ्लिपकार्ट, फोर्थ ऑप्शन है ट्विटर। तो इस यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर थर्ड फ्लिपकार्ट। तो अभी हाल में ही फ्लिपकार्ट ने भारतीय होलसेल बिजनेस को वॉलमार्ट से खरीदने का भारत के अंदर का पूरा डिसीजन लिया है। और भारत के अंदर होलसेल सप्लाई किराना आदि के लिए वॉलमार्ट के जितने भी बिजनेस स्टोर हैं उनको अब फ्लिपकार्ट ने अपनी पेटेंट कंपनी से खरीदने की घोषणा कर दी है। और इसमें क्या इस समय देश में वॉलमार्ट के करीब 28 बेस्ट प्राइस स्टोर कार्यरत हैं। और अब खुदरा व्यापार के लिए इंडिया के अंदर फ्लिपकार्ट पूरी तरीके से इन पर कंट्रोल करके वर्क करेगी। बात है वॉलमार्ट की, तो इसकी स्थापना 2 जुलाई उन्नीस सौ बासठ नाइनटीन सिक्सटी टू में की गई थी सैम वॉल्टन के द्वारा। और इसका मुख्यालय अरकांसस यूएसए में है। और इसके जो प्रेजेंट में सीईओ है वो है डॉग मैकमिलन, डॉग मैकमिलन इसके सीईओ है। और बात यहाँ पे फ्लिपकार्ट की, तो फ्लिपकार्ट कंपनी को 2007 में आईआईटीएन सचिन बंसल और बिन्नी बंसल ने बनाया था और इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसके जो प्रेजेंट में सीईओ है वो है कल्याण कृष्णमूर्ति। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, देश में सबसे बड़ा बिजनेस ग्रुप किस कंपनी का हो गया है? तो which company has become the largest business group in the country? Option है first Bata group, second option है टाटा ग्रुप, थर्ड ऑप्शन है मित्तल ग्रुप, फोर्थ ऑप्शन है रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो अभी हाल में ही देश में सबसे बड़े मार्केट कैपिटल के साथ रिलायंस इंडस्ट्रीज का ग्रुप पूरा का पूरा नंबर वन पोजीशन पे आ गया है और इसका मार्केट कैप टोटल अभी इस समय तेरह दशमलव जीरो छः लगभग थर्टीन पॉइंट जीरो सिक्स लाख करोड़ रुपए का हो गया है, जो कि ये टाटा कंपनी के मुकाबले, अ, करीब ढाई लाख करोड़ रुपए ज़्यादा है। और सेकंड पोजीशन में जो है वो है टाटा ग्रुप, इसका मार्केट कैप है 11.32 लाख, मतलब ग्यारह दशमलव बत्तीस करोड़ बत्तीस लाख करोड़, मतलब ग्यारह दशमलव बत्तीस लाख करोड़ रुपए इसका मार्केट कैप है, जो कि दूसरे पोजीशन पर आ गई है। और यहाँ पे बात है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छाछठ मतलब 1966 में धीरूभाई अंबानी जी ने की थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है और अभी इसके प्रेजेंट में अध्यक्ष और एमडी धीरूभाई अंबानी जी के बड़े बेटे मुकेश अंबानी हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, किस राज्य ने मास्क न पहनने पर दो साल की जेल और एक लाख रुपए का जुर्म-, जुर्माना का नियम बना दिया है? तो which state has given two years jail for not wearing mask and one lakh penalty rule has been made. Option है फर्स्ट तेलंगाना, सेकंड ऑप्शन है तमिलनाडु, थर्ड ऑप्शन झारखंड, फोर्थ ऑप्शन है राजस्थान। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थर्ड झारखंड। तो अभी झारखंड राज्य ने झारखंड संक्रामक रोग 2020, फिर से बता रहे हैं आप नोट कीजिएगा, झारखंड संक्रामक रोग 2020 नाम पर अध्यादेश लाकर इस नियम को सख्ती से लागू करने को बना दिया है और जिससे क्या कोरोना का संक्रमण रोका जा सके। बात है झारखंड की, तो यहाँ की राजधानी है रांची, मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन और गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। और झारखंड विधानसभा में टोटल 82 सीटें हैं, बयासी सीट्स हैं और यहाँ पर मुख्य न्यायाधीश के तौर पर रवि रंजन जी नियुक्त हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पीसी कांडपाल किसमें, किस कंपनी में एमडी एंड सीईओ बनाए गए हैं? तो PC Kandpal has been made MD and CEO of which company? Option है first Bajaj insurance, second option है SBI general insurance, third option है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, फोर्थ ऑप्शन है एचडीएफसी जनरल इंश्योरेंस। तो इसके लिए सही जवाब है option number second SBI general insurance में अभी हाल में ही इन्होंने एमडी और सीईओ का पदभार संभाला है। और बात है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की, तो इसकी स्थापना 2009 में की गई थी, जिसका मुख्यालय मुंबई में है और इसके अध्यक्ष प्रेजेंट में भूषण महापात्रा है। और दरअसल एसबीआई जनरल इंश्योरेंस, अ, आपकी पार्ट कंपनी है मेन एसबीआई की, जिसकी state bank of, state bank of India, जिसको 1955 में स्थापित किया गया था और इसके, इसका भी मुख्यालय मुंबई में है और इसके जो, अ, अध्यक्ष हैं प्रेजेंट में वो है रजनीश कुमार। तो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रवासी रोजगार ऐप किसने शुरू किया है? Who has launch the Pravasi Rozgar app? Option है first Sonu Sood, second option Akshay Kumar, third option है नवीन अग्रवाल, फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो अभी सोनू सूद मतलब फिल्मी अभिनेता सोनू सूद ने प्रवासी राहगीरों को बहुत ज़्यादा मदद दी थी अपने राज्यों में पहुंचाने के लिए। अभी उन्होंने उन्हीं के लिए प्रवासी रोजगार ऐप को लॉन्च किया, जिससे उनको रोजगार, स्किल्ड वर्कर को रोजगार ऐप उपलब्ध कराया जा सके ऐप के माध्यम से। तो इसके लिए सही जवाब है option number first Sonu Sood. और इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, सुमित देव को किसका अध्यक्ष हुआ सीएमडी बनाया गया है? तो Sumit Deo has been appointed the chairman and CMD of which company? Option है फर्स्ट सीबीआई, सेकंड ऑप्शन है एचएसबीसी, थर्ड ऑप्शन है एनएमडीसी, फोर्थ ऑप्शन है एसबीआई। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थर्ड एनएमडीसी। तो अभी हाल में ही सुमित देव को एनएमडीसी का सीएमडी और अध्यक्ष बनाया गया है। और बात है एनएमडीसी की, तो इसको हम नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के नाम से जानते हैं, जिसको हिंदी में राष्ट्रीय खनिज विकास निगम कहते हैं। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन, नाइनटीन फिफ्टी एट में की गई थी। मुख्यालय इसका हैदराबाद तेलंगाना में है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, ध्रुव का सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है? Who has successfully tested the ATGM Dhruv? तो एटीजीएम को हम यहाँ पे anti tank guided missile system के नाम जानते हैं। तो अभी हाल में ही इसका परीक्षण किया गया। तो इसके लिए ऑप्शन है first ISRO, second DRDO, third option है भाभा रिसर्च, फोर्थ ऑप्शन है डीआरडीई। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर डीआरडीओ। तो डीआरडीओ ने अभी हाल फिलहाल मतलब हाल में ही ध्रुव का उड़ीसा के चांदीपुर केंद्र से पूर्ण रूप से स्वदेशी anti tank guided missile Dhruv का परीक्षण अभी डीआरडीओ ने किया है। और बात है डीआरडीओ की, तो इसको हम डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं, जिसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है और इसकी स्थापना भी उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी, 1958 में। अभी मैंने आपको बताया था एनएमडीसी, जिसको हम नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इसकी स्थापना 1958 में की गई और डीआरडीओ की भी 1958 में की गई। और इसी के साथ आप एक और याद रखिएगा, अमेरिकी स्पेस एजेंसी, उसकी भी स्थापना 1958 में की गई है। तो बात है डीआरडीओ की, तो इसके जो अभी अध्यक्ष हैं वो है जी सतीश रेड्डी। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, एम एस इकबाल को नौसेना प्रमुख किसने बनाया है? Who has made M S Iqbal naval chief? तो ऑप्शन है फर्स्ट बर्मा, सेकंड ऑप्शन है बांग्लादेश, थर्ड ऑप्शन है मालदीव, फोर्थ ऑप्शन है पाकिस्तान। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर सेकंड बांग्लादेश। अभी हाल में ही बांग्लादेश में अपने देश के पड़ोसी देश ने, बांग्लादेश ने rear admiral M S Iqbal को नौसेना प्रमुख के पदभार पे नियुक्त किया है। और बात है बांग्लादेश की, तो यहाँ की जो राजधानी वो है ढाका, मुद्रा है यहाँ पर टका, और यहाँ की जो प्रधानमंत्री हैं वो है शेख हसीना और अब्दुल हामिद यहाँ के राष्ट्रपति हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, national broadcasting day मनाते हैं, celebrated national broadcasting day. Option है फर्स्ट इक्कीस जुलाई, सेकंड बाईस जुलाई, थर्ड ऑप्शन है तेईस जुलाई, फोर्थ ऑप्शन है चौबीस जुलाई। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर थर्ड ट्वेंटी थर्ड जुलाई को नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे, मतलब 1927 से इस दिवस में रेडियो सेवा शुरू की गई थी और पहली बार रेडियो सेवा मुंबई में शुरू की गई थी, तो तब से इसको मनाया जा रहा है। और अभी एक दिवस और 22 जुलाई को राष्ट्रीय आम दिवस मतलब नेशनल मैंगो डे आपका 2020 का 22 जुलाई को मनाया गया है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, illness to wellness the yoga way programme Savlon company के साथ किसने शुरू किया है? तो who launched illness to wellness the yoga way programme with Savlon company? Option है फर्स्ट एसोचेम, सेकंड ऑप्शन है बीएचईएल, थर्ड ऑप्शन है सीपीडब्ल्यू, थर्ड फोर्थ ऑप्शन है एनटीपीसी। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर फर्स्ट एसोचेम। तो अभी हाल में ही एसोचेम के साथ सेवलॉन कंपनी मतलब इन दोनों ने मिलकर संयुक्त अपना उद्यम चलाते हुए इलनेस टू वेलनेस प्रोग्राम शुरू किया है हेल्थ अवेयरनेस के लिए। और बात यहाँ पे एसोचेम की, तो इसकी स्थापना 1920 में की गई थी। मुख्यालय इसका न्यू दिल्ली में है। उसके जो अध्यक्ष हैं अभी प्रेजेंट में वो है निरंजन हीरानंदानी। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, Toons media award किसे मिला है? Who has received the Toons media award? Option है first Vijay Vark, second option है सचिन कुणाल, थर्ड ऑप्शन है मयंक अवस्थी, फोर्थ ऑप्शन है अर्नब चौधरी। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 अर्नब चौधरी को, जो कि भारत के हैं और इनको अभी मरणोपरांत एनिमेशन और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीज के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, किसका निधन हुआ है? ऑप्शन है first John Lewis, second option है विक्टर चिजिको, थर्ड ऑप्शन है ए बी दोनों, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो who has died recently option के अकॉर्डिंग इसका सही जवाब है option number third A B दोनों। तो अभी हाल में ही जॉन लुइस का भी निधन हुआ है और साथ ही साथ विक्टर चिजिको का। जॉन लुइस क्या है कि एक अमेरिका के नागरिक अधिकार कार्यकर्ता थे, तो इनका भी हाल में देहांत हो गया। और विक्टर चिजिको ये एक फेमस चित्रकार थे, इन्होंने रूस के थे और इन्होंने क्या है 1980 के ओलंपिक में मॉस्को में शुभंकर को डिजाइन किया था। तो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 15, global rights index 2020 में भारत का लॉ स्कोर क्या है? तो what is India's law score in the global right index 2020? Option है फर्स्ट स्केल सेकंड, ऑप्शन है सेकंड स्केल थर्ड, ऑप्शन है थर्ड स्केल फोर, ऑप्शन है फोर स्केल फाइव। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 स्केल 5 भारत का ग्लोबल राइट इंडेक्स में ए, आपका लॉ स्कोर है। और ये लॉ स्कोर दरअसल क्या है कि जो देश में काम, देश विदेश में कामगार वर्क करते हैं, जिससे पूरी इंडस्ट्रीज खड़ी होती हैं, मतलब जिनकी मेहनत के बल पे इतना सारा मैन्युफैक्चरिंग वर्क होता है, तो इसमें क्या हर कंट्रीज़ में अलग-अलग नियम कायदे हैं और उसमें अपने देश में जितने भी नियम और रूल्स बनाए गए हैं वो सारे के सारे बहुत ही ख़राब स्थिति में हैं। और उसकी वजह से अभी I T U C, I T U C ने, जिसको हम इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन कॉन्फेडरेशन के नाम से जानते हैं, ने इस रिपोर्ट को एक रिपोर्ट जारी की है, उसमें भारत को स्केल 5 में रख, कैटेगरी में रखा है अपने देश में लेबर अधिकारों के प्रति।
और क्या कारण यही है कि लेबर अधिकारों के प्रति जागरूकता नहीं है, ना उनके बारे में ज़्यादा सोचा जाता है, तो उसी कारण से ये स्थिति है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, एंटरप्राइज मोबिलिटी सॉल्यूशन देना किसने शुरू किया है? तो who has started giving enterprise mobility solution? Option है first Ryde, second option है उबर, थर्ड ऑप्शन है ओला, फोर्थ ऑप्शन है कैप्स। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर थर्ड ओला। तो अभी हाल में ही ओला कॉर्पोरेट ने इस फैसिलिटी को शुरू किया है, अपने ग्लोबल कस्टमर के लिए ये फैसिलिटी स्टार्ट की है। और बात है ओला टैक्स, ओला टैक्सी की, तो इसकी स्थापना 3 दिसंबर 2010 को की गई थी और इसके सीईओ प्रेजेंट में है भावेश अग्रवाल और बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है, कर्नाटका में। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, गुलेनबेकियन प्राइज किसको दिया गया है? Who has been given the Gulbenkian prize? Option है फर्स्ट डेपो नेओमी, सेकंड ऑप्शन है ग्रेटा थनबर्ग, थर्ड ऑप्शन है स्वेतलाना, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब है option number second Greta Thunberg. तो ये 17 साल की ओल्ड, मतलब 17 साल की स्वीडिश निवासी हैं और इनको पहला गुलेनबेकियन प्राइज दिया गया है मानवता व पर्यावरण संरक्षण में योगदान देने के लिए। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, निवेश मंजूरी सेल गठित करने की योजना किसने बनाई है? Who has plan to set up an investment clearance cell? Option है फर्स्ट नागरिक उड्डयन मंत्रालय, सेकंड ऑप्शन है श्रम मंत्रालय, थर्ड ऑप्शन है रेल मंत्रालय, फोर्थ ऑप्शन है नीति मंत्रालय। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर फर्स्ट नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने अभी हाल में ही देश में निवेश मंजूरी सेल गठित करने की योजना बनाई है और अपने देश के नागरिक उड्डयन मंत्रालय मंत्री हरदीप सिंह पुरी जी हैं, केंद्रीय मंत्री हैं ये। और इसी के साथ अभी राजस्थान सरकार ने भी निवेश में तेजी लाने के उद्देश्य से वन स्टॉप शॉप योजना, वन स्टॉप शॉप योजना को शुरू करने की मंजूरी दी है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आज के लिए लास्ट होगा, कोविड प्रणाली सुरक्षा के लिए कॉप्स किसने बनाई है? Who created the corps for Covid system protection? Option है फर्स्ट एमएसएमई, सेकंड ऑप्शन है सीएसआईआर, थर्ड ऑप्शन है सीएमईआरआई, फोर्थ ऑप्शन है बीसी दोनों। तो इसके लिए सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 बीसी दोनों। तो अभी हाल में ही सीएमईआरआई, जिसको हम central mechanical engineering research institute के नाम से जानते हैं, और सीएसआईआर ने council of scientific and industrial research नाम की संस्था, इन दोनों ने कंबाइंडली एक कॉप्स नाम से कोविड सुरक्षा प्रणाली के लिए पुलिस को बनाया है। और बात है इसका क्या कहते हैं सीएसआईआर, तो इसकी स्थापना आपकी 26 सितंबर 1942 को की गई थी। इसके जो अध्यक्ष हैं वो है शेखर सी मंडे। इसी के साथ एक फैक्ट भी है कि अभी क्या है कि गुजरात राज्य में करीब 1500 स्कूलों ने ऑनलाइन क्लासेस जो चल रही थी उसको बंद कर दिया है। और रीजन एक ही है कि गुजरात सरकार ने, अ, स्कूलों को फीस लेने के लिए मना किया कि अपने कोरोना टाइम पीरियड में अभी फीस आप नहीं ले सकते हैं, तो उस, उसके मतलब विरोध में वहाँ के जो स्कूल की संस्था है उन्होंने कंबाइंडली और ऑनलाइन क्लासेस जितनी भी चलाई जा रही थी उनको बंद कर दिया है। तो इसी के साथ आज की current affairs सीरीज कंप्लीट होती है। test के दो क्वेश्चन आपके सामने हैं, इनका आप सही जवाब ईमेल और कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं।
और साथ ही साथ चैनल का कंटेंट आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और आज की pdf फाइल download करने के लिए Telegram channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो आपको, कोई भी सजेशन देना हो तो आप ईमेल और कमेंट के माध्यम से हमको Contact करें। इसी के साथ आज के दिन मंगलमय रहे। नमस्कार।